भारत की पहली फिल्म 1913 में आई, जिसका नाम राजा हरिश्चंद्र था। ये भारत में बनी पहली फुल लेंथ फीचर फिल्म है। इसका प्रीमियर 3 मई 1913 को मुंबई के कोरोनेशन सिनेमा में हुआ था। इस फिल्म को दादा साहेब फाल्के द्वारा बनाया गया था और यह फिल्म मूक फिल्म थी, यानी कि इसे बिना आवाज़ के ब्लैक एंड व्हाइट फिल्म बनाया गया था। फिल्म के निर्माण में एक लाख पचास हजार रुपए लगे थे, जो कि उन दिनों बहुत बड़ी रकम हुआ करती थी। फिल्म के हीरो यानी सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र का रोल दत्तात्रेय दामोदर दापके ने प्ले किया था। हरिश्चंद्र और तारामती के बेटे का किरदार दादा साहब के बेटे भालचंद्र फाल्के ने निभाया था।